Bigg Boss 18 Voting trend क्या बोल रही है दोस्तों? वोटिंग ट्रेंड लेके आया हूँ मैं रात को। कौन निकल रहा है दोस्तों? नंबर वन पे हमेशा की तरह वोटिंग ट्रेंड पे आसिम ने जिनको फ़ेमस किया था खतरों के खिलाड़ी में, करणवीर मेहरा। जी हाँ आसिम के फ़ेमस करवाने का हाथ है करणवीर का, इसलिए करणवीर जो है वो नंबर वन पे है अभी, है ना? क्योंकि आसिम से दुश्मनी जो लेगा उसको पब्लिक फिर सपोर्ट करती है है ना? और खतरों के खिलाड़ी शो भी जीता उसने। तो वोटिंग ट्रेंड में नंबर वन पे है करणवीर, नंबर टू पे हमारी चाहत पांडे। जी हाँ दोस्तों, चाहत पांडे के बाहर बहुत फ़ैन फॉलोइंग है, उसने बहुत सारे जो है सीरियल वगैरह की है, तो नंबर टू पे चाहत पांडे है। जब तक आप घर में सबके दुश्मन होंगे तब तक बाहर आपके फैंस होंगे। बिग बॉस का गेम ही तीन तरीके से खेला जाता है, एक अंदर से, एक बाहर से, एक ऑडियंस से, है ना? तो चाहत पांडे को भरपूर सपोर्ट मिल रहा है। नंबर दो पे है चाहत पांडे, है ना? जो भी वो कर रही है कंटेंट दे रही है है ना? सबके दुश्मनी पे है। नंबर तीन पे है अविनाश, वो नहीं जाने वाला है अभी। लाइव फ़ीड में घर में सब लोग बोल रहे हैं अविनाश नहीं जाएगा। जो अविनाश के दो चमची बनी है अभी, alicekaushik और ईशा, ये दो जो है अविनाश की न्यू गर्लफ्रेंड है। अलीस तो टॉप टू में है, लेकिन मुझे नहीं लगता alicekaushik टॉप टू तक वो जाएगी, क्योंकि उसका जगह कोई और ले लेगा। क्योंकि जिस तरीके का वो गेम खेल रही है, फुसफुसा के बात कर रही है alicekaushik, उसका गेम ही बदल चुका है घर के अंदर आके। वो अब खुद के लिए गेम नहीं खेल रही है, अब वो अविनाश और ईशा के साथ मिलके गेम खेल रही है। और जो इस गेम में दोस्ती करता है वो एक गेम नहीं जीत पाता है। इस गेम में अभी अकेला कौन कौन खेल रहा है मुझे बताइए। इस गेम में अभी अकेला कौन है? विवेन और चाहत पांडे, ये दोनों अकेले गेम खेल रहे हैं और ये दोनों ही फिनाले तक जाएँगे। अविनाश नंबर तीन पे है। नंबर चार पे है Muskan, मुस्का मुस्कुराती रहती है। इसको अभी नहीं निकालेंगे, इसको थोड़ा और इसको थोड़ा और एमजी लेके आइए शायद ये, इसको थोड़ा और रखेंगे, निचोड़ेंगे, इसके बाद निकालेंगे इसको। इसके पहले और भी जाने वाले, इसके पहले जो है ये जो अगर हेमा कंटेंट नहीं देगी ना, इसको निकालेंगे। और चुम दरंग, Muskan से पहले आई थिंक चुम दरंग जाएगी, मुझे ऐसा लग रहा है। नंबर पांच पे हमारे Gunaratnasadavarte जी, हम डाकुओं के खानदान से है, हम किसी से नहीं डरते, है ना? भाई साहब बहुत अलग अलग नाम ले लिया उन्होंने, बड़े बड़े नामों ले लिया उन्होंने, कराची तक चले गए भाई साहब हमारे। नंबर वन पे है करणवीर, नंबर टू पे है चाहत पांडे, नंबर तीन पे अविनाश, नंबर चार पे Muskan, नंबर पांच पे Gunaratnasadavarte। अब मैं बोलता हूं, घर में जो पेट्रोल छिड़कता है, जो झगड़ा लगाता है इधर से उधर, वो पता है कौन है आपको? मैं बताता हूं। वो है आरफीन खान और सारा अरफीन खान। ये दोनों जो है झगड़ा लगाते हैं हर जगह जाके, इधर की बात उधर करके। आज जो है आलू की टिक्की जो विवेन ने बनाया था, और जो झगड़ा हुआ बाद में, खाना कम पड़ा आलू की टिक्की, हुआ क्या है, ये जो हमारे आरफीन भाई है, इसने अविनाश को बोला होगा शायद, जाके सबको बुला के ला, आलू की टिक्की बना है तो सबको बुला के लाया, फिर कम पड़ गया। तो ये जो है झगड़ा लगा रहा है सब चीज़ में, ये दोनों मियाँ बीबी जो है ये ट्रिगर कर रहा है लोगों को, मैनिपुलेट कर रहा है ये, क्योंकि ये आरफीन बोलता रहता है ना, सलमान सर के सामने भी बोला था इसने, मैं मैनिपुलेट कर सकता हूँ लोगों को, ट्रिगर कर सकता हूँ। तो ये जो है निकलने वाले हैं जल्दी, इस, इनको अभी नहीं निकालेंगे। अरफीन और सारा अरफीन हेल्थ कोच या लाइफ कोच है ये लोग, है ना, ऋतिक रोशन के लाइफ कोच है। मुझे लग तो लगता है ऋतिक रोशन के डिवोर्स के पीछे इनका ही हाथ है, ये अरफीन और सारा अरफीन का। खैर जो भी है उनका पर्सनल मैटर है, पर ये दोनों जो है, ये दोनों ये दोनों जो है हर झगड़े में ये दोनों रहते। करणवीर और अविनाश का जो झगड़ा हुआ था उसमें भी अरफीन बीच में था, मिडिल मैन। और कल जो झगड़ा होगा उसमें भी अरफीन है। आज जो झगड़ा हुआ लाइफ में उसके मिडिल मैन भी अरफीन है। सदावर्ते के साथ जो झगड़ा होगा ना कल, उसमें भी अरफीन होगा। आज भी जो झगड़ा हो उसमें भी अरफीन होगा। तो ये मियाँ बीबी जो है, ये लोग झगड़ा करवाने आए हैं ये लोग, है ना, पेट्रोल डालने आए हैं। हर झगड़े के पीछे इनका हाथ है। नंबर वन पे है करणवीर, टू पे चाहत, तीन पे अविनाश, Muskan चार पे, पांच नंबर पे Gunaratne Sadavarte. इनका ही शायद भाई साहब का नंबर कटने वाला है इविक्शन अगर होता है तो, मुझे ऐसा लग रहा है। फिलहाल देखते हैं क्या होता है, वो तो कल ही पता चलेगा। लेकिन सलमान सर जो है भैया, सबकी क्लास लेंगे एक एक करके, जो फेक फाइट ये लोग कर रहे हैं। फिलहाल नॉमिनेशंस में आते ही ये हमारे गुणरत्न जी एक्टिव हो चुके हैं, हर किसी से बात कर रहे हैं अभी, लेकिन फिर भी देखते हैं इनको वोट तो नहीं मिलेंगे, है ना, देखते हैं क्या होता है। चलिए thank you भाई, किसी के फैंस को बुरा लगे तो सॉरी।